Hello frends, मेरा नाम है akash और आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे और आज के इस वीडियो पे। और दोस्तों, आज हम आपके सामने इस pen से और इस रुमाल से एक बहुत ही बढ़िया magic trick करके दिखाने वाले हैं। और दोस्तों, इस magic trick को करने के लिए हमें अर्पित राज जी ने कमेंट करके कहा था कि इस magic trick को करके बताइए और इसका सीक्रेट जो है हमें बताइए। और दोस्तों, अगर आप लोग भी जानना चाहते हैं क्या है आज का magic trick और अगर आप लोग सीखना चाहते हैं इस magic trick को, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिए। सबसे पहले हम आपको magic trick करके बताएंगे और उसके बाद आपको बताएंगे इस magic trick के पीछे का सीक्रेट क्या है और आप लोग इस magic trick को कैसे कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का magic trick शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का magic trick शुरू करते हैं। और आज का जो हमारा magic trick है उसके लिए हमारे पास एक pen है, आप लोग देख सकते हैं हमने एक pen लिया हुआ है और इसके बाद हमारे पास ये एक रुमाल है। तो सबसे पहले हम इस रुमाल को जो है यहाँ पे ऐसे रख लेते हैं इस तरीके से, और इसके बाद इसको यहाँ से ऐसे हम इसको फोल्ड कर लेते हैं। इस तरीके से हमने इसको फोल्ड कर लिया है। तो इस रुमाल को हमने ऐसे फोल्ड कर लिया है। अब जो हमारे पास ये pen है, इस pen को हम इस रुमाल के बीच में यहाँ पे हम रख लेते हैं और इस रुमाल को यहाँ से हम बंद कर लेते हैं और इसको धीरे धीरे यहाँ से हम ऐसे फोल्ड कर लेते हैं। और धीरे धीरे इसको पूरी तरीके से हमने जो है यहाँ पे फोल्ड कर लिया है। और फोल्ड करने के बाद इस पे चलाएंगे एक Magic और करेंगे एक जादू। और दोस्तों, हमने इस पे अपना Magic चला दिया है। तो चलिए इस रुमाल को वापस से आपको खोल करके दिखा दे रहे हैं। जैसे हमने इस रुमाल को बंद किया था, फिर वापस से इस रुमाल को आपको खोल करके दिखा दे रहे हैं। और दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं जो हमने यहाँ पे pen रखा था वो pen यहाँ से गायब हो चुका है। हमने अपनी Magic से इस pen को यहाँ से गायब कर दिया है। तो चलिए दोबारा से इस पर Magic करते हैं और जिस pen को हमने गायब किया है उस pen को वापस से हम लेकर आते हैं। तो जैसे हमने इसको फोल्ड किया था, दोबारा से इसको ऐसे फोल्ड कर लेते हैं, दोबारा से इसको ऐसे बंद कर लेते हैं। और बंद करने के बाद इस पर हम फिर वापस से करेंगे एक Magic. और दोस्तों, हमने इस पर अपना Magic चला दिया है। तो चलिए इसको, इस रुमाल को वापस से आपको खोल करके दिखा दे रहे हैं। जैसे इसको हमने बंद किया था, इस रुमाल को वापस से आपको खोल करके दिखा दे रहे हैं। और दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं ये pen जो है, ये pen वापस आ चुका है। हमने अपनी Magic से इस pen को गायब कर दिया था और फिर दोबारा से इस pen को वापस ले आए हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की magic trick. आपको कैसी लगी हमें वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको हमारी ये magic trick अच्छी लगी तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए। और अगर आप लोग आगे भी हमारी इसी तरह की और भी Magic की videos देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ में बेल के आइकन को दबा लीजिए ताकि आगे आने वाले हमारे videos की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप भी हमारी Magic की videos को देखकर आप भी Magic सीखते रहें। तो चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं इस magic trick के पीछे का सीक्रेट क्या है और आप लोग इस magic trick को कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस magic trick को करना बहुत ही आसान है और इसका जो मेन सीक्रेट है वो है इस रुमाल के फोल्ड करने के तरीके में। तो चलिए अब आपको बताते हैं इस रुमाल को कैसे फोल्ड करना है। और दोस्तों, आप लोग इसको थोड़ा ध्यान से देखिए, तभी आप इस magic trick को समझ पाएंगे और तभी आप इस magic trick को कर पाएंगे।
तो आपको रुमाल इस तरीके से रख लेना है और इसके बाद इस रुमाल को ऐसे आपको फोल्ड कर लेना है। देखिए आपको इस रुमाल को ऐसे फोल्ड करना है जैसे इस सिरे के और इस सिरे के बीच में आपको ऐसे थोड़ी सी जगह मिल जाए। अगर आप इस रुमाल को ऐसे फोल्ड कर लेंगे, बिल्कुल दोनों को अगर आप समान में फोल्ड कर लेंगे तो आपका magic trick जो है, इस magic trick को आप कर, नहीं कर पाएंगे, ये magic trick नहीं होगा। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, आप इसको ऐसा फोल्ड करेंगे जैसे इन दोनों के बीच में आपको यहाँ पे थोड़ी सी जगह मिल जाए। और इसके बाद जब इस pen को आप इस रुमाल के ऊपर ऐसे रख करके इसको आप ऐसे मोड़ करके यहाँ से आप इसको बंद करेंगे, इसको आप यहाँ से ऐसे फोल्ड करेंगे, ठीक है। आपको इसको धीरे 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 फोल्ड करके यहाँ तक जाना है। जब आप यहाँ तक पहुँच जाएंगे तब आपको क्या करना है, इस वाले सिरे को जो है, ये जो आपका ऊपर वाला सिरा है, इसको आपको इस रुमाल के ऊपर यहाँ पे ला लेना है। और यहाँ पे लाने के बाद इस पर आप कुछ Magic करने का नाटक कीजिए और इसके बाद जब इसको खोलेंगे आप इस रुमाल को, तब आपका जो pen है उस रुमाल के अंदर चला जाएगा और देखने वालों को ऐसा लगेगा जैसे pen जो है यहाँ से गायब हो चुका है, लेकिन pen जो है इस रुमाल के अंदर चला जाता है। फिर वापस से जब इस pen को आप लाने वाला Magic करेंगे, जब Magic से आप इस pen को वापस लाने वाले होंगे तब दोबारा से अपने जैसे पहले इसको फोल्ड किया था दोबारा से इसको आप ऐसे फोल्ड कीजिए और फोल्ड करके आखिर तक आपको यहाँ पर जाना है, इसके लास्ट तक जाना है। और लास्ट तक जाने के बाद जिस सिरे को आपने यहाँ पे बंद किया था उसको आपको यहाँ से खोल लेना है, ठीक है। और ये काम आपको तभी करना है जब आप इसको फोल्ड कर रहे होंगे। आप ऐसे फोल्ड करते हुए जा रहे होंगे और इसके बाद आपको इस सिरे को जो है यहाँ से बाहर निकाल लेना है। और इसके बाद जब इसको आप खोलेंगे, इस रुमाल को ऐसे आप खोलेंगे, तब वापस से आपका pen जो है वो वापस से आ जाएगा। और देखने वालों को ऐसा लगे जैसे आपने Magic से pen को गायब करके फिर वापस ले आए हैं।